साथियों, पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्षों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिंदू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टों की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल्प पत्र विक्सित भारत के चार मजबुत संब युवा शक्ती, नारी शक्ती, गरीब, किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस, डिगनीटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस, क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस, निवेज से नोकरी निवेज से नोकरी पर भी है इस संकल्प पत्र में क्वांटिटी अफ आपर्चुनिटी और क्वालिटी अफ आपर्चुनिटी दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे है भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारत की युवा आकांख्याओं का प्रतिवीम्ब है साथियो भाजपा सरकार जे पिछले दस वर्ष में पचीस करोर लोगों को गरीबी से बहार निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बहार आएं इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है नहीं तो कभी कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उसको एक बार गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं कि अस्पताल में मरीज का आपरिशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर तबियत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीज़े समालना हो ये उनके स्वात के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बहार निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशक्ता होती है ताकि किसी भी कहांड से वो गरीबी में प्लात्वापिस जाने के लिए मजबूर ना हो जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साल तक जारी रहेगी हम एस सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशन युक्त हो और उसके मन को संतोज देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेट भी भी हरें गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है इन निर्णे सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो भुजुर्ग हैं उनकी बहुत बड़ी किंता होती हैं कि बिमारी की सिटी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर्ग परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर भुजुर्गों आईश्मान योजना के दाइरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर भुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दाइरा होगा जिनको पांच लाक रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड पक्के घर बना कर दिये हैं अब जो अतिरित जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही हैं क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनाने की शक्यता संभावना नहीं होती हैं तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संकर्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुँचाए हैं अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस गर गर पहुँचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरीप परिवारों को मुप्त बिजली कनेक्शन दी है अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में आकाम करेंगे पी-म सुर्य घर मुप्त बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्रिक करा चुके हैं अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो उसको स्कूटर कार के पैट्रोल डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्रिक वहीकल करता है तो उस से उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथियों, बीते वर्षों में करोणों लोगों को entrepreneur बनाने का काम मुद्रा योजना ने किया है करोणों के संख्या में इस योजना से जॉब जनरेट हुए है लाखों लोग जॉब क्रियेटर भी मने है इस सफलता को देखते हुए अब भाज पाने और एक संकल पलिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोन की सीमा दस लाख रुपिये हुआ करती थी अब भाज पाने इससे बढ़ा कर बीस लाख रुपिये करने का इरादा किया है और मुझे पक्का भी सवास है इससे शहर हो या गाउ युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जादी के बार पहली बार रेहडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को दिगनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेहडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही है मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपान इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचास हजार रुपिय का कर्द की जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाउं देहाद के भी रेडी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ, सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरुरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्ट्चर में बदल करना पड़ेगा डिव्यांग बदल करना पड़ेगा एक काम किया जाएगा ट्रांस जेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है भाजपाने ट्रांस जेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाएरे में लाने का दिन नहीं लिया है साथियों भारत आज विमेन लेट डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्स नारी गरिमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पांच वर्स नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे बीते दस वर्स में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समूह से जुड़ी हैं दस करोड बहनों के सहायता समूह को अब हम आईटी सिख्षा स्वास्थ रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदी बनाने की गारंटी दीए नमों ड्रोन दीदी योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेंगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलट के नाते पुरे गाउं में एक प्रतिश्चा के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मेरा आनुबह है हमारी माताए बहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नोलोजी भी सीख रही है इतना ही नहीं एगरिकल्चर में एक बहुत बढ़ा रिवोलुशन है यह हमारी ड्रोन दीदी प्रस्तापित हो जाएगे वो धुरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला खिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी बहनों बेटियों के बहतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ बवस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको ससक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाइरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मचवारे भाई बहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिर का लाब भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारिता से समरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारिता नीती लेकर के आएगी और ये बहुत बड़े करांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले है देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ मेहने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्ड सूपरफुड पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं इससे स्री अन्ड पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाब होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाए जाएंगे हमारे मचली पालक साथियों को सीवीर की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकृतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बड़ा रिवोर्सरी काम शुरू किया है और सफलता मिली है नेनो उरिया नेनो उरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोर दिया जाएगा भाजपा ने किसान समुरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वेल्व एडिशन होगा किसान का फाइदा बढ़ेगा रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे ये फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय गवरल दिवस मनाना तैक किया है अगले वर्ष दोहजार पटीस में बगवान बिरसा मुंडा की एक सो पचास भी जनमजनती है इसे राष्टिय सर पर मनाये जाएगा जन जातिय गवरो अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी पोथा ही करेगी डिजिटल जन जातिय स्कला अकडेमिकी भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक स्टार्ट अप्स साथ सो से जादा एक लब्य स्कूलों के निर्मार के लख्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथ क्यों भाजपा विकास भी और विरासत भी उस मंत्र में विश्वास करती है हम पुरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्मार करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाजपा हर प्रकार के नए उपकरम शुरू करेगी प्रयास करेगी हमारे देश में टुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है भाजपादवारा विश्व प्रवासी ग्लोबल टुरिश को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा अरप को हमारे जैसे नालंदा हो लोथल हो होई साथ पवित्र मंद्व जैसे अने थलों का विकास किया जाएगा अभी एक ओनलाइन कॉंपूटिशन भी चल रहा है जिसमें देश के लोग टुरिजम के डेस्टिनेशन की रैंकिंग कर रहे हैं ये टुरिजम डेस्टिनेशन की रैंकिंग जो हो रही है इसके आधार पर अच्छे टुरिज़ डेस्टिनेशन का जो पसंद लोग करेंगे उनको सिलेक करके उनके सरवांगिन विकास के लिए डेवलप्मेंट के लिए और विदेशी टुरिश्टों को भी आकरशित करें उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है टुरिज़म वो सक्टर है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार पैदा करता है टुरिज़म बढ़ता है तो होटल, रेस्टोरन, होटो रिक्षा वाले, टैक्सी वाले सभी को इससे फाइदा होता है भाजपा एको टुरिज़म के नए सेंटर्स भी बनाएगी इससे होम स्टे के जो अवसर बनेंगे उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार होम स्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों 21 सदी के भारत की बुनियाद भाजपा तीन तरह के इंफ्रस्टर्टर से मजबूत करने जा रही है पहला है Social Infrastructure, दूसरा है Digital Infrastructure, तीसरा है Physical Infrastructure Social Infrastructure के लिए हम नए नए एजुकेशनल इंस्ट्टूट्स खोड़ रहे हैं युनिवर्सिटीज बनवा रहे हैं, मेडिकल कॉलेज बनवा रहे हैं आउश्मान आरोर के मंदिर गामों में बना रहे हैं इतना ही नहीं, हमारे जो विशेश का ट्रक ड्राइवर्स है उनके लिए हम हाइवेज के पास उनको सफिशन रेस्ट मिले, एट्सिदेन्ट कम हो इसके लिए बहुत बड़े इंफ्रास्ट्रेक्टर डेवलप करने जा रहे हैं ताकि ड्राइवर्स सफर के दर्म्यान हाइवेज पर जो समय उसको स्नान के लिए चाहिए अन्य सुविधा के लिए चाहिए रेस्ट करना हो तो उसको मिले तो ऐसे बारीच बारीच अनेक शेत्रों को ढूंड करके हम सोशल इंफ्रास्ट्रेक्टर पर बलते रहे हैं दूसरा है फिजिकल इंफ्रास्ट्रेक्टर इसलिए हम देश भर में हाइवेज, रेलवेज, एरवेज, वोटरवेज उनको आधुनिक बना रहे हैं तीसरा है डिजिटल इंफ्रास्ट्रेक्टर और इसलिए हम 5G विस्तार कर रहे हैं 6G पर काम कर रहे हैं और इंडिस्ट्री 4.0 के लिए डिजिटल इंफ्रास्ट्रेक्टर यह उसकी बैकबॉन होती है हम industry 4.0 को धान में रखते हुए हमारे digital infrastructure को तयार कर रहे है हम सरकार की जादा से जादा सेवाओं को online बना रहे हैं common service centers की संख्या बढ़ा रहे हैं ONDC online जो लोग खरीदी करते हैं उसके लिए platform ONDC और telemedicine का विस्तार कर रहे हैं इन तीनों तरह के infrastructure social, physical और digital इंफ्रा का मजबुती से विस्तार भाजपा की एक प्रमूख एक प्रकार से पुरानी सोच से अलग गती भी तेज होगी scale भी बहुत बढ़ा होगा and scale और speed इतना बढ़ेगा कि उससे scope भी बढ़ जाएगा ये भाजपा की सर्वोच्च प्रास्थिक्तावमस है हमारे देश में urbanization को शहरी करण को पहले की सरकारे चनोती माना करती थी भाजपा उसे आउसर के रुपे देखती है हम देश में नएने satellite towns बढ़ाएंगे जो देश के विकास का growth center बनेंगे रोजगार के नए आउसर बढ़ाएंगे देश के aviation sector के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है अभी देश ने आपको पता होगा करीब एक हजार से जादा नए विमान का order दिया हुआ है बारत ने वो अपने साथ employment की भौत दारी नई संभावना लेकर आएंगे पाइलट airline crew ground shop इससे जुड़ा logistic transportation ऐसे अनेग सेक्टर में नए आउसर create किये होगे इस सेक्टर देश के छोटे शहरों में रहने वाले वाओं के लिए भी dream center बनने जा रहे है साथियों भाजपा देश के कोने कोने में बंदे भारत trainों का भी विस्तार करेगी देश में बंदे भारत के तीन model चला करेंगे बंदे भारत sleeper बंदे भारत chair chair car और बंदे भारत metro इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं आधुली भारत की और विक्सित भारत की दिशा में जाने के लिए आज अमदाबाद मुंबई बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा है और करीब करीब पूर्णता पर पहुंच रहे हैं उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन आज जैसे पस्चिम हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है अब भाजपा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन दक्षिन भारत में एक बुलेट ट्रेन और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन वैसे उत्तर दक्षिन पूरब पस्चिम आरो दिशा हों एक से हम आधुनित्ता की तरफ जाने को गति जेंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा साथियों भाजपा का संकल्प पत्र देश को आत्मन दिर्भरता की तरफ ले जाने वाला है डिफेंट सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो, भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्ज करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस, ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मंदिर भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो, ग्रीन हाइड्रोजन हो, रिजियोबल एनर्जी हो, गोबर्दन हो, बायो फियल हो सबी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्म निर्फर बानाने के साथ ही परियावरण की दुरुष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संख्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्ट्रीक वेहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दस साल पैसे दस साल पहले एक साल में सिरफ दो हजार इलेक्ट्रीक वेहिकल भीके थे एक साल में दो हो जार है जबकि पिछले ही साल सत्रा लाग से जादा इलेक्ट्रीक वेहिकल भीके है पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासेकर बनाए जा रहे हैं और इए वेहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है तो मैंने घर में भी जैसे पी-म सुर्य घर से जोड़ करके घर में भी चार्डिंग स्टेशन और मुप्त ट्राविलिंग उद्धिशा में बढ़ रहे हैं इससे उभरते हुए से भी देश में रोजगार की अनेक नहीं संभावनाए बनने जा रही है भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टस का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा, इलेक्ट्रोनिक हब होगा, आटो मुबाइल हब होगा, सेमी कंड़क्टर हब होगा, इनोवेशन हब होगा, लीगल इंशॉरंस हब होगा, कॉंट्रेक्टिंग कॉमर्टियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े economy centers भारत में होंगे भारत, global capability centers, global technology centers, global engineering centers का बहुत बड़ा hub बनेगा space में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्व में बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निस्विद road map से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर कलपना भी नहीं की होगी जातियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्व की सिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन छेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्मित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भहमत वाली स्थीर सरकार की आवस्थता अनेक गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फिक रुप से भी समय विश्षीद भारत की तरफ तेज गती से ले जाए और भाजपा इसके लिए भाजपा का ये संकल्प पत्रा भाजपा का ये मरिफस्टो भारत विश्व बंदु के तौर पर रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी ठीट कभी पीछे नहीं हरती हमारे शक्ती बंदन अधिरियम अब कानून बन चुक है और हम CAA लेकर आए रिजी से आगे बढ़ेंगे गुड गवर्णन्स डिजीटल गवर्णन्स देश में आवश्यक्त इंफ्रास्टेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देश हित में उतना ही आवश्यक्त समझती है आपने देखा है कि पिछले दस साल में बस्ता चार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई किये है ब्रस्ताचार गरीब का हक छिनता है मद्यमबर का हक छिनता है राष्टियत सर पर होने वाले हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए है अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्ताचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है साथ्यों मेंने लाल किले से कहा था कि यही समय है सही समय है आने वाले एक हजार वरसों के लिए भारत के भविष्ञ को टै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्षन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का अपना अम्बिशान ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुभाव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस्ट की मैजबानी के लिए पूरी ताकर लगाने वागे ये नया भारत रखतार पगड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल्प पत्र को मोदी की गारंटी के रुप में देश वास्यों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ 144 करोर देश वास्यों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल्प पत्र लेकर के आये हैं मैं देश वास्यों से प्रार्षना करता हूँ कि माभारती के कोटी कोटी जनों के कल्यान के लिए विच्छीज भारत के सपने को सिद्ध करने के लिए इस संक्र को लाए हमें आशिरवाद दे हमारी शक्ति और बढ़ाए इसी एक इसाराम ने जाए हैं